के लेट्स आइफ्टार्ट डिसकेसन अन्दा इलेक्ट्रानिक नेशनल एग्रिकल्चर मार्केट जिसे इनाम कहते हैं इसके बारे में जानते हैं तो न्यूज में ये था कि मिनिफ्ट्रिय आप एग्रिकल्चर के अंतरगत आने वाले Electronic National Agriculture Market ये Platinum Award याने की 5th Position जीता Digital India Award 2022 के रूप में यहाँ पर आप देख रहे हैं भारत के राफ्ट पती ध्रोपती मुर्मुजी ये अवार्ड दे रहे हैं इस तरह से Digital India Award होता है तो हम लोग Digital India Award के बारे में थोड़ से जानेंगे और उसके अतरिकता हमारा मेजर फोकस रहेगा इस इनिसियेटिव पे Electronic National Agriculture Market पे तो इस तरह से Electronic National Market है वो इनाम कहलाता है इसके बारे में हम लोग जानेंगे सबसे पहले ये बता दूँ कि ये जो कारिकरम था जहां पर आवार्ड मिला और New Delhi में हिल्ड हुआ और इसे Digital Empowerment आप Citizen Category के अंतरगत इनाम को ये Platinum Award मिला तो ये जो Digital India Award है ये कौन होफ्ट करता है तो Ministry of Environment and Broadcasting यहां आपको बताना चाहूँगा पहले इनाम के बारे में तो इनाम एक flagship initiative है Ministry of Agriculture and Farmer Welfare का तो चुकि ये National Agriculture Market का बात है ये किसके दारे में आता है? क्रिस्सी मंत्राल है Ministry of Agriculture and Farmer Welfare के दारे में आता है National Agriculture Market Electronic वाला एक Pan India Electronic Trading Portal है क्या है ये Pan India याने पूरे भारत भर में काम करेगा Electronic Trading Portal है मतलब वेब साइट है इस तरह का एक वेब साइट है वेब साइट और ये ट्रेडिंग करता है किसी इसका ट्रेडिंग करता है? Agriculture and Horticultural Produce का कमोडिटी का और भारत भर में जितने भी APMC मंडी है Agriculture Produce Market कमिटी मंडीज ये APMC मंडीज सब यहाँ पे लॉगिन करके जूड़े है सभी का इस वेब साइट पे उनका अपना टुटल प्राइस रहता है MSP प्लस उनके द्वारा दिया गया बोनस और किसान इस वेब साइट पे जूड़ते हैं मंडी भी जुड़े हैं और किसान भी जुड़े हैं तो मंडी अपना प्राइस जग जाहिर करते हैं पब्लिक ले बताते हैं और किसान को वो प्राइस दिखता है अब किसान को जिस भी मंडी में जाकर के बेशना है जहाँ से ज़्यादा प्राइस मिलेगा वहाँ प्योजा करके बेस देगा क्लियर है फंडा कि इनेशना मार्केट का कैसे कांसेट है क्या काम करता है तो ये यूनिफाइड नेशना मार्केट है एगरिकल्चर एंड हार्टिकल्चर कमोडिटी का इसको चलाने का में जिमेदारी किसका है तो इस तरह से एक संफ्था है ये लोगों याद रखे लगु क्रिसक क्रिसी व्यपार संग इसको कहते हैं इसमाल फार्मर एगरी बिजनेस कंसूर्टियम एस एप एसी तो इसमाल फार्मर एगरी बिजनेस कंसूर्टियम ये lead agency है इस इनाम project को run करने का यानि electronic national agriculture market को देखने का आपको जानना चाहिए small farmer agribusiness consortium इनका और क्या रोल होता है जबी भी pulses और oil seat का MSP तय करना होता है उस जगह में भी small farmer agribusiness consortium का रोल आता है क्योंकि जो small farmer है एक से दो hectare वाले किसान वही सबसे ज़्यादा क्या लगाते हैं pulses और oil seat का cultivation करते हैं छोटे किसान तो small farmer agribusiness consortium है recent में काफी credibility का जगह बनाया और ये small farmer agribusiness consortium है ये भी ministry of agriculture and farmer welfare के अंतरकत काम करता है ठीक है यहाँ आप जानते हैं इनाम एक digital platform है और ये लगभग 1260 1250 APMC मंडी को जोड़ चुका है भारत के लगभग 22 इस्टेट और 3 UT के जो APMC मंडी हैं वो इससे जुड़े हैं और ये वहाँ पे online trading provide कर रहा है लगभग 203-203 agriculture and agriculture commodity के बारे में जानकारी मिलेगा किसान को सही दाम मिले उसके produce के लिए इसलिए initiative किया गया है यहाँ पे GPS active रहता है इससे क्या होगा जैसे आप याद करो जब आप किसी cab booking app में cab book करते हो आपका location फेट हो जाता है और उसके बाद में nearby कौन कौन से nearby कौन कौन से जो cab है वो दिखाई देता है उबेर में कियोंगे तो और वो कितना मिनट में आपके पास पहुचेंगे वो दिखाई देता है तो बिलकुल उसी तरह से आप जीव जगा में खड़े होते हो किसान की रूप में आपने रेजिफ्टर किया है और जो भी आपका location है उसके अधार पे आपको nearby कौन से APFC मंडी आपसे कितना दूर है और वहाँ पे कितना price चल रहा है आपके selected crop का जैसे आपने rice का grade A select किया है तो nearby मंडी में किस मंडी में कितना उसका bonus के सांथ में पैसा है क्योंकि इसमें ये बात था आप इसको और भी इसके basic पढ़ते हैं तो e-national agriculture market के provision को पढ़ सकते हैं आप चाहें तो मैं यहाँ केवल इसके कुछ important पहलू पर ही बात कर रहा हूँ इसके latest पर बाकी और भी इसके stable data होते हैं उनको भी आप पढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आपको न एक्जैक्टा location याने APMC मंडी में कितना price है किसी product का इसके बारे में जानकारी मिलती है और आप ये भी tag कर सकते हो कि वो आप से कितना दूर पर है वो Monday तो उससे क्या है क्या आपको वहाँ ले जाते तक जैसे किसी Monday में price ज़्यादा दिखा रहा है लेकिन आपको लगा कि यहाँ ले जाने से क्या हो सकता है ट्रांसपोर्ट काफ्ट ज़्यादा हो सकता है तो फिर आप नहीं ले जाते हैं तो क्यों क्यों क्योंकि आपको ट्रांसपोर्ट काफ्ट ज़्यादा पड़ेगा तो इस तरह से डिफिजन लेने में मदद मिलता है किसान को क्योंकि उसका ओबराल अबजेक्टिव होता है बेटर प्राइस फेज करना क्योंकि वो जहां दाम ज़्यादा मिल रहा है ना वहीं जाकर के बेचेगा एक बात और बताना चाहूंगा ये इनेशनल अगरिकल्चर मार्केट क्रियेट किया गया तो ये भी फोकस किया गया था कि इनेशनल अगरिकल्चर मार्केट है वो पहले के जो नियम थे उनको तोड़ा गया था कौन से नियम को तोड़ के बनाया गया था E National Agriculture Market तो इसे जब इफटार्ट किया गया National Agriculture Infrastructure Fund के तहाद तो इसमें ये फोकस किया गया था कि पहले कोई किसान पहले जिस मंडी पे ही उसका इंडॉल्मेंट था छिविस कभी सुऊधा दिया कि कोई भी किसान दूसरे वंदि में भी बेज neighbor सकता है अभी creclection है लेकिन पिर आल इन इस लेगरी कल्चर मांकेट इसी मात करता है कि वह जिस वंदि में इनरॉल है उसके भी अत्रिक्तत दूसरे मंदि पर बेज सकता है जैसे आपको बताऊंगा जो रासन कार्ड होता है जहां से नाम लिखा होता है रासन कार्ड का उसी फेयर एंड जो फेयर प्राइस साप है उचित मुल्य की दुकान जहां पर नाम है वहीं से आप रासन ले पाते थे लेकिन बीच में डेली गवर्मेंट ने ये इनिसेट्यू लिया कि आप कहीं से भी आपका रासन उठा सकते हैं क्योंकि ऐसे में क्या बेनिफिट होता है यदि किसी रासन दुकान से आपका नहीं बन रहा है तो आप मजबूर नहीं होंगे कि उस यदि जगड़ा हो गया तो आपको वहीं से लेना है और वो आपके सांद में problem create करें आप कहीं से भी किसी भी राशन के दुकान से ले सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही इसका भी था कि आप किसी भी मंडी से भी बेश सकते हैं आपके produce को जो आपको better price मिल रहा है तो ये initiative इसको थोड़ा सा special बनाता है और ये ना pan India program है पूरे भारत बर के लिए चलने वाला program है यहां ये भी जानिये कि ये एक तरह का मंडी के operation का digital transformation है क्योंकि सारे मंडी का pricing online में जुड़ गया अभी भी बहुंच सारे मंडी बाकी हैं जुड़ना government और ज़्यादव ज़्यादा promote कर रहा है क्योंकि जो agriculture है ये state subject है इस्टेट के उपर में काफी dependency रहती है कि इस्टेट participate कर रहा है ये नहीं कर रहा है और जैसा आपने जाना ये e-trading है तो trading में केवल बेचने का काम नहीं होता selling यहाँ पे केवल किसान के द्वारा selling नहीं होता बलकि buying भी होता है कई सारे ये भी आप note कर सकते हैं कई सारे agriculture input है उनको खरीदा जाता है यहाँ से जैसे कई लोग यहाँ से 20 खरीद लेते हैं कई लोग यहाँ से जो agricultural implement and a tool है वो खरीद लेते हैं तो किसान यहाँ से इस तरह से buy कर सकते हैं तो यह एक तरह का trading portal है जैसे अमेजान यह flip card का होता है उसी तरह से अमेजान में क्या होता है कई लोग वहाँ पे बेशते हैं यह जे seller और आप सब लोग खरीदते हैं यह जे customer यह जे student रहते हैं तो खरीदते हैं अब आपको 2022 दिसमर का last तक का update बताता हूँ लगबग इसमें 1.74 क्रोड से भी ज़्यादा किसान जूड़ चुके हैं और लगबग 2.39 लैक ट्रेडर इसमें रजिफ्टर कर चुके हैं ठीक हैं यहाँ पे आप site बजा करके रजिफ्टर कर सकते हैं ए टोटाल ट्रेड कंसिफ्टिंग आप 59 मिलियन मेट्रिक टन वर्थ रुपिज 2.42 लैक करोड हैज बिन रिकॉर्डड अंदा इनाम प्लेट पांप यह देखा गया है कि लगबग 2.42 लैक करोड वैल्यू का यहाँ पे बिजनेस हो चुका है लगबग 59 मिलियन मेट्रिक ट जे यह जो डिजिटल इंडिया अवार्ड है जो इनाम को मिला है इसके समंद्ध में यह है इसे इंफिट्यूशन कौन करता है मीटी और मीटी क्या है मिनेफ्टरिय आप इलेक्ट्रोनिक एंड इनफार्मेशन टेकनलोजी यह नेशनल पोर्टल आप इंडिया के दारे में इस डिजिटल इंडिया अवार्ड को दिया जाता है और यह डिजिटल इंडिया अवार्ड बेटर सर्व करने के लिए इनाम को मिला तो केवल यह तो करंट अफेर टाइप का हो गया कुछ एक्जाम में इस तरह से की डिजिटल इंडिया अवार्ड कौन इंफिट्यूशन क वैज्याज साफ गॉझग प्लावाइ। किए गया लॉए, झाल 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 झाल